इसी प्रकार से महाराज श्री के श्रीमुख से कथा प्रसंगों का निरंतर आनंद लेने के लिए पूज्य श्री के आधिकारिक YouTube channel को जरूर SUBSCRIBE करें और BELL ICON को दबा दें।
मां के प्रश्न श्रृंखला को सुनकर हर ही रामचरित सब आ प्रेम पुलक लोचन जल आ गया। भगवान का चरित्र जो जो था वह दिव्य भाव भगवान शिव के हृदय में अवतरित हो गया और बाबा अड़तालीस मिनट ध्यान में निमग्न हो गए। मगन ध्यान रस दंड जुग पौने मन बाहिर की रघुपति चरित महे हर्षित बर। देवी, जिसको जाने बिना झूठ भी सत्य जान पड़ता है, और जिस प्रभु को जान लेने के बाद ये झूठा जगत समाप्त हो जाता है, उन इष्टदेव प्रभु श्री राम को मैं वंदन करता हूं। कौन? अतो जो चक्रवर्ती महाराज के आंगन में विचरण करते हैं। मंगल भवन अमंगल हार द्रवु दशरथ अजी। प्रणाम करके प्रभु श्री रघुनाथ जी के पावन चरणों में और बाबा ने मां की प्रशंसा की। धन्य धन्य गिरि राजकुमार तुम समान नहीं को उपकारी, पूछे रघुपति कथा प्रसंगा सकल लोक जग
पावन गंगा।
कथा प्रसंगा सकल लोक जग
पावन गंगा।
राम कथा कली विकल्प उठाई
सादर सुनो राजकुमारी। राम कथा बिटप कुठारी सादर सुनो राजकुमारी। कथा कर बिटप कुठारी
संशय विहग उड़ावनिहारी, ramkatha सुंदर करता,
संशय विहग उड़ावनिहारी।
धन्य धन्य। हे गिरिराज पुत्री, आप धन्य है, धन्य है, आप स्वनाम धन्य है। कौन धन्य है? बाबा ने मां की प्रशंसा करते हुए क्या कहा? धन्य धन्य, आप धन्य हैं, स्वनाम धन्य है। क्यों धन्य है? पूछे रघुपति कथा
रघुपति कथा प्रसंगा
सकल लोक
जग पावनी गंगा।
पूछे।
रघुपति।
भगवान की कथा सब नहीं पूछते हैं और सबको अच्छी भी नहीं लगती। मैं अक्सर कथाओं में कहा करता हूं, जो कथाएं <laughs> बड़ी होती है, कि भाई देखो कथा में भी पुण्य करिए। क्या पुण्य करिए? अब तो कोई सो रहा हो बगल में तो उसको जगाइए मत। मेरी अम्मा जी कहा करती थी कि बेटा कोई सो रहा हो और उसको जगा दिया जाए ना तो गौ घात का पाप लगता है। सोने वाले को सोने दीजिए, क्योंकि पहली बात तो लोगों को नींदें नहीं आ रही, बड़े दुखी हैं लोग, सो नहीं पाते और नींद यूं नहीं आ रही है। कल किसी ने प्रश्नोत्तर सत्र में प्रश्न किया है कि महाराज जी हम बहुत पूजा पाठ करते हैं, हमारा दुख नहीं जाता है।
देखो, पूजा पाठ से दुख नहीं जाता है, पूजा पाठ से भगवत भक्ति बढ़ती है, भगवान में प्रीति बढ़ती है। दुख का पूजा पाठ से क्या लेना देना? आप बताइए, पूजा पाठ दुख हरण कोई दवाई है क्या? हम इसलिए पूजा न करें कि उससे दुख दूर होगा। दुख क्या है? भुसुंडी बाबा कहते हैं, नहीं दरिद्र सम दुख जग,
माही।
मानसिक दरिद्रता के समान संसार में कोई दुख नहीं। ये मानसिक दरिद्रता क्या है? है का नहीं होना, ये मानसिक दरिद्रता है। समझ रहे हो क्या है? तब भी रो रहे नहीं है। साथी लोग साथ में चल रहे हैं, पॉकेट में पैसा लिए हैं, कहें है ही नहीं है। आप तीर्थ गए, कल किसी ने प्रश्न किया कि महाराज जी जहां तीर्थ पर जाओ पंडा लोग लूट लेते हैं, हमको तो नहीं लूटते हैं। देखो, जो कंजूस आदमी होता है, कंजड़ होता है, दरिद्र होता है, उसी को लोग लूटते हैं। जो देने वाला स्वभाव रखता है, दातार को कोई लूटता अब बच्चे हैं, बच्चे कह रहे हैं पापा फुटबॉल मंगा दो, पांच सौ का आता है।
नहीं।
हाँ नहीं है। अब यदि आपने बच्चों से ये कहा, छोटे छोटे बच्चे घर के, कि आज हमारा एक हजार रुपया कहीं गिर गया, तो बच्चे ताली बजा के नाचेंगे, अच्छा हुआ फुटबॉल नहीं लाए थे, गिरना ही चाहिए। लो हमको, अरे भाई है, देखो है का नहीं होने का स्वभाव यही दरिद्रता है। है तब भी नहीं है, इसको कोई दूर नहीं कर सकता। ये क्यों निवेदन करता हूं, ये लिखा है इस ग्रंथ में। भुसुंडी बाबा आगे कहते हैं, पहले क्या है? नहीं दरिद्र सम दुख जगमा, संत मिलन सम सुख जगना। रुपया से, पैसा से, सामान से, घर से, घोड़ा से, गाड़ी से, बंगला से, ए, ए दरिद्रता का कोई लेना देना नहीं। दरिद्रता एक स्वभाव है, है का नहीं होना ये स्वभाव है। कोई कहे आज आज अमुक वस्तु लाना है, आम लाना है बीस किलो। बीस किलो क्या करें, दो किलो बहुत है। दो किलो आम कौन खाएगा, घर में पांच लोग हैं तो हमको तो अकेले मिले तो बीस किलो खा जाए। जीवन में यदि आपका विस्तृत स्वभाव नहीं है तो यही मानसिक दरिद्रता है, और इसकी तुलना में संत से मिलने जैसा सुख इस धरती पर नहीं है। क्यों? संत मिलन का सुख इसलिए श्रेष्ठतम है कि संत जब मिलते हैं तो अनंत में हमको रमा देते हैं। अनंत कौन है? परमात्मा है। यन माया वशवर्त विश्वमखिलम ब्रह्मादि देवा सुरा यस्सत्वादमृषै बबादि सकलम रज्जौ यथा ब्रह्म। भगवान जिसकी माया से पूरी धरती आवेष्टित है, वो परमात्मा का गुणानुवाद करने वाले भागवत जन, संत जन, सुधी जन, हम जब उनसे मिलते हैं तो वो हमको भगवान में रमा देते हैं। उनसे मिलने जैसा सुख नहीं। स्वभाव की दरिद्रता समाप्त होनी चाहिए और सामान में न चिपके हो, Bhajan में, भाव में। इसलिए मेरे बाबा कहते हैं, देवी श्री राम कथा सुंदर हाथ की दिव्य ताली है, इसको बजाने मात्र से संशय रूपी पक्षी उड़ जाते हैं। जो श्री राम कथा श्रवण करेगा उसके सब संशय समाप्त हो जाएंगे। राम कथा सुरधेनु सम सेवत सब सुखदा, सत समाज
सुरलोक सब
को न सुने।
अस
साधु समाज में, संत समाज में, साधकों के समाज में, भक्तों के समाज में ऐसा कौन है जो भगवान की पवित्र कथा श्रवण नहीं करेगा। ते जड़ जीव निजात्मक कौन?
भाते
जिन्हिन रघुपति कथा सुहाती।
पति कथा सुहाती।
जिसको भगवान की कथा भाती नहीं है, सुहाती नहीं है, वो जीव जड़ है। कौन सुने अस। मेरे बाबा गदगद हुए।
इसी तरह सुनते रहिए, चैनल को SUBSCRIBE करिए, BELL ICON को दबा दीजिए और पुण्य अर्जन के लिए अपनों में शेयर करिए।